बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Asifa Kouser's Kitchen में मैं आप सबका वेलकम करती हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में दी गई बेल को भी प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। वीडियो पसंद आए तो like और शेयर ज़रूर करिएगा।
मैं बना रही हूँ Neer Dosa. Kannada में नीर का मतलब होता है पानी। ये डोसे का घोल पानी की तरह पतला होता है, इसलिए इसका नाम Neer Dosa है। चावल और नारियल को पीसकर इसका पतला घोल बनाया जाता है, फिर इसके डोसे बनाते हैं। इसको बनाना कोई मुश्किल बात नहीं है, बस हमें प्रोपोर्शन का ख्याल रखना होता है। और ये बहुत ही अच्छे सॉफ्ट बनकर तैयार होते हैं खाने में, मुंह में जाते ही घुल जाने वाले डोसे। तो सबसे पहले हम इसके लिए चटनी बना लेते हैं। तो इसके लिए मैं ले रही हूँ धनिया पत्ती, आधा नींबू, दो टेबलस्पून मैंने रोस्टेड चना दाल ली है, नमक अपने टेस्ट के हिसाब से ली हूँ, वन फोर्थ कप मैंने नारियल के टुकड़े लिए हैं, चार हरी मिर्चें, चार लहसुन और एक मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है। चटनी को तड़का देने के लिए थोड़ा सा तेल, कड़ी पत्ता लिया है मैंने, राई, ज़ीरा और एक लाल मिर्ची को लेकर मैंने उसके टुकड़े कर लिए हैं। अब हम इन सब चीज़ों को एक जार में डाल लेंगे। सबसे पहले मैंने नारियल के टुकड़े डाले हैं, उसके बाद मैंने लहसुन, हरी मिर्चें और डाल दिया है। इसी तरह हम बचे हुए सारी चीज़ों को इसमें डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर हम इसको अच्छे से पीस लेंगे। इसको मैंने पीस लिया है। अब मैं इसको एक बाउल में निकाल रही हूँ। इसमें अब मैं नींबू का रस डाल रही हूँ। चाहे तो आप इसको पीसते वक्त भी डाल सकते हैं। अब नींबू डालने के बाद इसको हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसके तड़के की तैयारी कर लेंगे। एक छोटे से पैन में मैं तेल डाल रही हूँ। जैसे ही तेल थोड़ा सा गर्म होता है, मैं इसमें राई, ज़ीरा और जो लाल मिर्च हमने ली थी सूखी, उसको डाल रही हूँ। थोड़ा सा इसको चटकने देते हैं। उसके बाद मैंने इसमें कड़ी पत्ता डाल दिया है। अब ये तड़का बनकर तैयार है। अब हम इसको चटनी पर डाल देंगे। अब हम डोसा बनाने की तैयारी कर लेते हैं। डोसा के लिए मैंने एक कप चावल लिए थे और इसको मैंने रात भर भिगो कर रख दिए थे। कम अज़ कम चार घंटे हमें चावल को भिगोना है। आप जो चाहे वो चावल ले सकते हैं। फोर टेबलस्पून मैंने ग्रेटेड यहाँ पर कोकोनट लिया है। थोड़ा सा मैंने नमक लिया है। अब इन सब चीज़ों को हम एक मिक्सी जार में डालेंगे। पहले मैं चावल डाल रही हूँ, उसके बाद मैं ग्रेटेड नारियल डाल रही हूँ।
नमक डालकर उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको हम स्मूथ बैटर में पीस लेंगे। इसका बैटर बहुत स्मूथ होना चाहिए। डोसा बैटर को मैंने पीस लिया है और इसको अब मैं एक बाउल में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। अब हम इसमें डालेंगे दो कप पानी। पानी एकदम ही ना डालिए, इसकी कंसिस्टेंसी देखते जाएंगे और फिर पानी मिलाते जाएंगे। मैं यहाँ दो कप पानी का इस्तेमाल किया है। तो ये रहा मेरा दूसरा कप पानी। तो देखिए इसकी कंसिस्टेंसी पानी के जैसे हो गई है। ये किस तरह पानी की तरह पतला दिख रहा है घोल। तो इसी तरह से हमें इसका घोल बनाना है। डोसे का तवा हम गरम कर लेंगे। उस पर मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया है। अब उस पर मैं थोड़ा सा पानी के छींटे डाल रही हूँ और इसको पोंछ रही हूँ ताकि तवा बहुत अगर गर्म है तो उतना गर्म ना रहे। अब एक चमचा भरकर मैं इस पर बैटर डाल रही हूँ। बैटर डालने के बाद हम इसको थोड़ा सा स्प्रेड कर लेंगे और इसको हम धीमी आंच पर ढककर पका लेंगे। जब ये डोसा हो जाएगा, पूरी तरह से पक जाएगा, इसके साइड्स अपने आप निकलेंगे, तब हम इसको निकाल लेंगे। तो देखिए ये हो गया है, तो इसको अब मैं निकाल रही हूँ। इसका कलर इसी तरह से सफ़ेद रहेगा और ये खाने में बहुत ही मज़ेदार और मुलायम होते हैं। आप भी इसको अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो इसी तरह से मैंने अपने सारे डोसे बना लिए हैं और इसको मैं सर्व कर रही हूँ नारियल की चटनी के साथ और फिर इसको मैं सर्व कर रही हूँ Udupi Sambar के साथ। Udupi Sambar की रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पर है, मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगी। अगर आपको मेरी recipes अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, like और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं बहुत जल्द एक आसान और नई recipe के साथ फिर हाजिर होती हूँ। तब तक के लिए thank you for watching my channel.